झलक तुम्हारी ओ प्यारे भगवन।
ओम शांति। दाता विधाता वरदाता बाप दादा हम सब बच्चों को अपने समान मास्टर दाता, मास्टर विधाता, मास्टर वरदाता बना देते हैं। अंतर मन को, बुद्धि को ईश्वरीय खजानों से इतना भर देते हैं जो हम मनसा वाचा कर्मणा दृष्टि वृत्ति हर कृति से आत्माओं को दे सकें। ये सूक्ष्म दान आत्माओं के अंतर की सूक्ष्म कमियों को भर देता है, परंतु जितना हम खुद अंदर से संपन्न बनते हैं उतना ही दे पाते हैं। और यही वास्तव में इस समय की पुकार है, क्योंकि जब आत्माएं अंदर से कमज़ोर हो जाती हैं तब उन्हें एहसास होता है कि वही एक ईश्वर है, वही उनके इष्ट देव हैं जो उन्हें इस आंतरिक कमज़ोरी से उठाकर शक्तिशाली बना सकते हैं। बाहर की प्राप्तियां कराने वाले तो बहुत हैं, परंतु आंतरिक न कमियों को दूर कराने वाला केवल एक बाबा और हम बच्चे जो बाबा से सब कुछ पा लेते हैं वही हैं। तो आज की अव्यक्त वाणी में बाबा हमें समय की इस पुकार से अवगत करा रहे हैं और हमारे उस स्वरूप को, दातापन के स्वरूप को इमर्ज करा रहे हैं। तो अभी ध्यान से सुनेंगे अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर बाप दादा के अव्यक्त महावाक्य। आज है 28 तारीख, 28 अप्रैल 2024। अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज कोर्स के 23 अक्टूबर 1999 के महावाक्य हैं। समय की पुकार, दाता बनो। आज सर्वश्रेष्ठ भाग्य विधाता, सर्वशक्तियों के दाता बाप दादा चारों ओर के सर्व बच्चों को देख हर्षित हो रहे हैं। इमर्ज करें वो खूबसूरत दृश्य जब बाप दादा अपनी नज़रों से हमें निहाल कर देते हैं।
चाहे मधुबन में सम्मुख में हैं, चाहे देश विदेश में याद में सुन रहे हैं, देख रहे हैं, जहां भी बैठे हैं, लेकिन दिल से सम्मुख हैं। उन सब बच्चों को देख बाप दादा हर्षित हो रहे हैं। बाबा केवल उनको नहीं देखते जो सामने बैठे हैं, उनको भी देखते हैं जो दिल से सामने बैठे हैं। आप सभी भी हर्षित हो रहे हो ना? बच्चे भी हर्षित और बाप दादा भी हर्षित। और यही दिल का सदा का सच्चा हर्ष। कौन सा है ये हर्ष? दिल का सदा का हर्ष है ये, है ना, टेम्परेरी नहीं है ये ना, सारी दुनिया के दुखों को दूर करने वाला है। जो हमारी अंदर की हर्षित चित्त स्थिति है ना, बस यही आत्माओं के दिल का दर्द दूर करने वाली है, दुखों को दूर करने वाली है। यह दिल का हर्ष आत्माओं को बाप का अनुभव कराने वाला है, क्योंकि बाप भी सदा सर्व आत्माओं के प्रति सेवाधारी है और आप सब बच्चे बाप के साथ सेवा साथी हैं। साथी है ना? हम सभी बाबा के साथ साथी हैं ना? बाप के साथी और विश्व के दुखों को परिवर्तन कर सदा खुश रहने का साधन देने की सेवा में सदा उपस्थित रहते हो, सदा सेवाधारी हो। सेवा सिर्फ चार घंटा छः घंटा करने वाले नहीं हो, हम्म? ना, सेवा केवल हमारी चार घंटा छः घंटे की नहीं है। हर सेकंड याद करेंगे, हर सेकंड सेवा की स्टेज पर पार्ट बजाने वाले परमात्म साथी हो। हमेशा ऐसा नहीं कि डिपार्टमेंट में है या जो भी आपको कार्य दिया गया उस समय सेवा कर रहे हैं, नहीं, हर पल हर सेकंड साथी हो बाबा के सेवा के साथी। याद निरंतर है, ऐसे ही सेवा भी निरंतर है।
अपने को निरंतर सेवाधारी अनुभव करते हो? क्या फील करते हैं? या आठ दस घंटे के सेवाधारी हैं? यह ब्राह्मण जन्म ही याद और सेवा के लिए है। किस लिए है ये जन्म? याद के लिए और सेवा के लिए। इसलिए कंटिन्यूसली नॉन स्टॉप याद भी चलती रहे और सेवा भी चलती रहे। और कुछ करना है क्या? यही है ना। हर श्वास, हर सेकंड याद और सेवा साथ साथ है, या सेवा के घंटे अलग हैं और याद के घंटे अलग हैं? हम्म? कर्मयोगी है ना, ऐसा तो नहीं कि कर्म अलग याद अलग, सेवा अलग याद अलग, नहीं नहीं है ना। अच्छा, बैलेंस है। अगर सौ परसेंट सेवा है तो सौ परसेंट ही याद है, पूछ रहे हैं बाबा। इम्बैलेंस तो नहीं हो जाता? दोनों का बैलेंस है, अंतर पड़ जाता है ना। कर्मयोगी का अर्थ ही है क्या? कर्म और याद, सेवा और याद, दोनों का बैलेंस समान समान होना चाहिए। ऐसे नहीं कोई समय याद ज़्यादा है और सेवा कम, या सेवा ज़्यादा है याद कम। जैसे आत्मा और शरीर जब तक स्टेज पर है तो साथ साथ है ना। आत्मा और शरीर इस सृष्टि रंगमंच पर जब तक है तो साथ साथ है ना, अलग हो सकते हैं? ऐसे, बिल्कुल ऐसे याद और सेवा साथ साथ हो। हम्म? याद भी चलती रहे और सेवा भी चलती रहे, तो याद और सेवा साथ साथ रहे। याद अर्थात, डेफिनेशन समझेंगे याद की। याद अर्थात बाप समान, स्व के समान की भी याद। बाप समान, स्व के स्वमान की भी याद, मैं कौन। जब बाप की याद रहती है तो स्वतः ही स्वमान की भी याद रहती है। हुँ? पता है हमारा बाबा सर्वशक्तिमान है तो मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ।
पता है मेरा बाबा प्यार का सागर है, तो मैं भी मास्टर प्यार की सागर हूँ। तो ऑटोमेटिकली बाबा की याद है तो फिर बाबा कहते हैं स्वमान की भी याद रहती है। अगर स्वमान में नहीं रहते है ना, तो याद भी पावरफुल नहीं रहती। स्वमान अर्थात बाप समान, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन स्वमान की। स्वमान अर्थात बाप समान, संपूर्ण स्वमान है ही बाप समान ना, बिल्कुल बाबा जैसा। और ऐसे याद में रहने वाले बच्चे सदा ही दाता होंगे, जिन्हें ये याद रहता है कि मैं किसकी बच्ची हूँ, उन्हें अपना कर्म भी याद रहता है, अपना धर्म भी याद रहता है। मैं कौन हूँ? दाता हूँ, देने वाली हूँ। लेवता नहीं, देवता माना देने वाला। तो आज बाप दादा सभी बच्चों के दातापन की स्टेज चेक कर रहे थे कि कहाँ तक दाता के बच्चे दाता बने हैं। जैसे बाप कभी भी लेने का संकल्प नहीं कर सकता, देने का करता है। अगर कहते भी हैं सब कुछ पुराना दे दो, बाबा हमें कहते हैं ना अपना पुराना मुझे दे दो, तो भी पुराने के बदले नया देता है। इसलिए मांगते हैं ताकि बच्चों को नया दे सके, है ना। देने की भावना है बाबा की, लेने की नहीं है। लेना माना बाप का देना। तो वर्तमान समय ना, जो बाबा का है वही देना ना, तो लेना माना बाप का देना। तो वर्तमान समय बाप दादा को बच्चों की एक टॉपिक बहुत अच्छी लगी। हम्म, कौन सी टॉपिक? विदेश की टॉपिक है। हर साल रिट्रीट होती है फॉरेनर्स की, कॉल ऑफ टाइम। तो कौन सी है? Call of time. तो बाप दादा देख रहे थे कि बच्चों के लिए समय की क्या पुकार है। हम्म, बाबा तो बेहद की दृष्टि से देखते हैं। आप देखते हो विश्व के लिए, सेवा के लिए। बाप दादा सेवा के साथ ही तो है ही, है ना। लेकिन बाप दादा देखते हैं कि बच्चों के लिए अभी समय की क्या पुकार है।
आप भी समझते हो ना कि समय की क्या पुकार है। अपने लिए सोचो। सेवा प्रति तो भाषण किए, अब अपने लिए सोचो कि समय की क्या पुकार है। कर रहे हैं ना, लेकिन अपने लिए, अपने से ही पूछो कि हमारे लिए समय की क्या पुकार है, वर्तमान समय की क्या पुकार है। तो बाप दादा देख रहे थे कि अभी के समय अनुसार, हम्म, हर समय हर बच्चे को दातापन की स्मृति और बढ़ानी है। याद रहे कौन है हम, दाता है। चाहे स्व उन्नति के प्रति दातापन का भाव, चाहे सर्व के प्रति स्नेह इमर्ज रूप में दिखाई दे, कोई कैसा भी हो, क्या भी हो, मुझे देना है। तो दाता सदा ही बेहद की वृत्ति वाला होगा, हद नहीं, और सदा दाता संपन्न भरपूर होगा। दाता सदा ही क्षमा का मास्टर सागर होगा। इस कारण जो हद के अपने संस्कार या दूसरों के संस्कार, हम्म, क्षमा का सागर है ना, तो अपने जो हद के संस्कार या दूसरों के संस्कार वो इमर्ज नहीं होंगे, मर्ज होंगे। मुझे देना है बस, कोई दे नहीं दे, लेकिन मुझे दाता बनना है। किसी भी संस्कार के वश परवश आत्मा हो, उस आत्मा को मुझे सहयोग देना है। तो किसी का भी हद का संस्कार आपको प्रभावित नहीं करेगा। कोई मान दे, कोई नहीं दे, वह नहीं दे, लेकिन मुझे देना है। नोट करेंगे, हम कौन है ये याद रहे। ऐसे दातापन अभी इमर्ज चाहिए। मन में भावना तो है, लेकिन, लेकिन नहीं आवे, मुझे करना ही है। कोई ऐसी चलन व बोल जो आपके काम का नहीं है, अच्छा नहीं लगता है, उसे लो ही नहीं।
बुरी चीज ली जाती है क्या? मन में धारण करना अर्थात लेना, है ना। किसी ने कुछ कह दिया, पता चला उसने ऐसा कहा है, धारण भी नहीं करना है, वो भी नहीं लेना है। तो धारण करना अर्थात लेना, दिमाग तक भी नहीं। दिमाग में भी बात आ गई ना, वह भी नहीं। जब है ही बुरी चीज, अच्छी है नहीं, तो दिमाग और दिल में लो नहीं, यानी धारण नहीं करो। पक्का कर लेना इस बात को कि किसी भी बुरी बात को, किसी भी बुरी चीज को धारण नहीं करना है, ना दिल में ना दिमाग में। और ही लेने के बजाय हमें क्या करना है? शुभ भावना, शुभ कामना, दाता बन दो, लो नहीं। उसने कुछ कह दिया ना, हमें देखकर थोड़ा सा इधर उधर हो गए, इग्नोर कर रहे हैं, रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, वो उनका कार्य है, जो भी पार्ट है। मुझे क्या करना है? शुभ भावना, शुभ कामना देनी है। क्योंकि अभी समय के अनुसार, हम्म, जब मैंने कहा लो नहीं, क्योंकि अभी समय के अनुसार अगर दिल और दिमाग खाली नहीं होगा तो निरंतर सेवाधारी नहीं बन सकेंगे। दिल या दिमाग जब किसी भी बातों में बिजी हो गया तो सेवा क्या करेंगे? सेवा तो दिल और दिमाग से ही होती है ना। फिर जैसे लौकिक में कोई आठ घंटा, कोई दस घंटा वर्क करते हैं, ऐसे यहाँ भी हो जाएगा। आठ घंटे के सेवाधारी, छः घंटे के सेवाधारी, निरंतर सेवाधारी नहीं बन सकेंगे। चाहे मनसा सेवा करो, चाहे वाणी से, चाहे कर्म अर्थात संबंध संपर्क से, हर सेकंड दाता अर्थात सेवाधारी। दिमाग को खाली रखने से बाप की सेवा के साथी बन सकेंगे। कब सेवा कर पाएंगे? जब दिमाग खाली होगा। दिल को सदा साफ रखने से, दिमाग खाली और दिल साफ, दिल को साफ रखने से, सदा साफ रखने से निरंतर बाप की सेवा के साथी बन सकते हैं। अब नोट करते जाएं, क्यों सेवा नहीं कर पाते? दिमाग खाली नहीं है, दिल सदा साफ नहीं है।
आप सबका वायदा क्या है? साथ रहेंगे, साथ चलेंगे, वायदा है ना? या आप आगे रहो, हम पीछे पीछे आएंगे, ऐसे तो नहीं कहा ना? नहीं ना, साथ का वायदा है ना। तो बाप सेवा के बिना रहता है, याद के बिना भी नहीं रहता। जितना बाप याद में रहता उतना आप मेहनत से रहते हैं। <laughs> रहते हैं लेकिन मेहनत से, अटेंशन से। और बाप के लिए है ही क्या? बाबा के लिए तो बस हम बच्चे ही हैं, बच्चों के लिए बहुत है ना लोग। परमात्मा के लिए है ही आत्माएं, नंबरवार आत्माएं तो हैं ही, हैं सब आत्माएं पर नंबरवार। सिवाय बच्चों की याद के बाप रह ही नहीं सकता। बाप बच्चों की याद के बिना रह सकता है? हुँ? आप रह सकते हो? पूछ रहे हैं बाबा, आप रह सकते हो? कभी-कभी नटखट हो जाते हैं, सब जानते हैं बाबा ना। तो क्या सुना? तो समय की पुकार सुनाते हो और आत्माओं की पुकार सिर्फ सुनते हो। कॉल ऑफ टाइम में समय की पुकार पर भाषण करते हैं और जो आत्माएं पुकार रही हैं, बाबा कह रहे हैं केवल वो सुनते ही हो। तो इष्ट देव देवियों, अभी अपने दातापन का रूप इमर्ज करो। देना है, कोई भी आत्मा वंचित नहीं रह जाए, नहीं तो उल्हानों की मालाएं पड़ेंगी, फूलों की नहीं, उल्हानों की मालाएं पड़ेंगी। उल्हाने तो देंगे ना, तो उल्हानों की माला पहनने वाले इष्ट हो या फूलों की माला पहनने वाले इष्ट हो? ना चॉइस है आपके पास, क्या करना है, कौन से इष्ट हो? पूज्य हो ना, ऐसे नहीं समझना कि हम तो पीछे आने वाले हैं। जो बड़े बड़े हैं वही दाता बनेंगे, हम कहाँ बनेंगे? लेकिन नहीं, सबको दाता बनना है। जो फर्स्ट टाइम मधुबन में आने वाले हैं वह हाथ उठाओ। जो फर्स्ट टाइम आए हैं वह दाता बन सकते हैं या दूसरे तीसरे साल में दाता बनेंगे? एक साल वाले दाता बन सकते हैं? तो सभी ने कहा हाँ जी, बहुत अच्छे होशियार हैं। बाप दादा हिम्मत के ऊपर सदा खुश होते हैं।
चाहे एक साल वाला भी है, यह तो एक साल या छः मास हुआ होगा, हम्म, लेकिन बाप दादा जानते हैं कि एक साल वाले हों या एक मास वाले हों, एक मास में भी अपने को ब्रह्मा कुमार या ब्रह्मा कुमारी कहलाते हैं ना। तो ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारी अर्थात ब्रह्मा बाप के वर्से के अधिकारी बन गए। ब्रह्मा को बाप माना तब तो कुमार कुमारी बने ना। हम्म? तो ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारी, बाप ब्रह्मा शिव बाप के वर्से के अधिकारी बने ना, है ना। या एक मास वालों को वर्षा नहीं मिलेगा। हम्म? सब बराबर हैं, ज्ञान भी एक समान है, तो फिर जिम्मेवारी भी समान है, सबको दाता बनना है। एक मास वालों को वर्षा मिलता है, जब वर्षा मिल गया तो देने के लिए दाता तो होंगे ना। जो चीज़ मिलती है वह देना तो शुरू करना ही चाहिए ना। अगर बाप समझकर कनेक्शन जोड़ा, बाबा कह रहे हैं अगर बाप समझकर कनेक्शन जोड़ा तो एक दिन में भी वर्षा ले सकता है और दाता भी बन सकते हैं फिर, है ना। ऐसे नहीं कि हाँ अच्छा है, कोई शक्ति है, समझ में तो आता है, यह नहीं। वर्से के अधिकारी बच्चे होते हैं, समझने वाले देखने वाले नहीं, अधिकारी हो। अगर एक दिन में भी दिल से बाप माना तो वर्से का अधिकारी बन सकता है। आप लोग तो सभी अधिकारी हैं ना, आप लोग तो ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं ना, या बन रहे हैं? नयों से बाबा पूछ रहे हैं, बन गए हैं या बनने आए हैं? कोई आपको बदल नहीं सकता। ब्रह्मा कुमार कुमारी के बजाय सिर्फ कुमार कुमारी बन जाओ, नहीं हो सकता। ब्रह्मा कुमार और कुमारी बनने में फायदे कितने हैं, कितने फायदे हैं? एक जन्म के भी फायदे नहीं, हम्म, अनेक जन्मों के फायदे।
पुरुषार्थ आधा जन्म, पूरा जन्म भी कहाँ होता है, चौथाई जन्म का, और प्रारब्ध, प्रारब्ध है अनेक जन्मों की। फायदा ही फायदा है ना, ना आधा जन्म, चौथाई जन्म का पुरुषार्थ करते हो और प्रारब्ध कितनी है। बाप दादा समय के अनुसार वर्तमान समय विशेष एक बात अटेंशन में दिलाते हैं, क्योंकि बाप दादा बच्चों के रिजल्ट तो देखते रहते हैं ना, तो रिजल्ट में देखा गया हिम्मत बहुत अच्छी है, लक्ष्य भी बहुत अच्छा है। लक्ष्य अनुसार अभी तक लक्ष्य और लक्षण उसमें अंतर है। अंतर किसमें है? लक्ष्य और लक्षणों में। लक्ष्य सबका नंबर वन है। सब कहते हैं ना लक्ष्मी नारायण बनेंगे। कोई से भी बाप दादा पूछेंगे आपका लक्ष्य इक्कीस जन्म का राज्य भाग्य लेना है, सूर्यवंशी बनने का है या चंद्रवंशी, तो सब किसमें हाथ उठाएंगे? हम्म, सूर्यवंशी में ना। कोई है जो चंद्रवंशी बनना चाहता है? हम्म, कोई नहीं। तो एक ने हाथ उठाया उस समय, अच्छा है, नहीं तो वह सीट खाली रह जाएगी। हम्म, तो लक्ष्य सभी का बहुत अच्छा है। लक्ष्य और लक्षण की समानता, हम्म, लक्ष्य और लक्षण की समानता, उस पर अटेंशन देना ज़रूरी है। उसका कारण क्या है? हम्म, असमानता क्यों हो जाती है? लक्ष्य ऊंचा और लक्षण नीचे क्यों हो जाते हैं? उसका कारण क्या है? जो आज सुनाया, कभी-कभी लेवता बन जाते हैं। यह हो, यह करें, हम्म, लेवतापन के संस्कार नोट करेंगे क्या होते हैं। यह हो, यह करे, यह मदद दे, यह बदले तो मैं बदलूं, यह बात ठीक हो तो मैं ठीक हूं। यह लेवता बनना है, दातापन नहीं है। कोई दे या ना दे, बाप ने तो सब कुछ दे दिया है। क्या बाप ने किसको थोड़ा दिया है, किसको ज्यादा दिया है? हम्म? एक ही कोर्स है ना, चाहे साठ साल वाले हों चाहे एक मास वाले हों, कोर्स तो एक ही है। या साठ साल वाले का कोर्स अलग है, एक मास वालों का अलग है, सबका बराबर है।
उन्होंने भी वही कोर्स किया और अभी भी वही कोर्स है, वही ज्ञान है, वही प्यार है, वही सर्व शक्तियां हैं। सब एक जैसा है। उसको सोलह शक्तियां, उसको आठ शक्तियां नहीं हैं, सबको एक जैसा वर्षा है। तो जब बाप ने सभी को भरपूर कर दिया तो फिर भरपूर आत्मा दाता बनती है, लेने वाली नहीं। मुझे देना है, कोई दे ना दे, लेने के इच्छुक नहीं, देने के इच्छुक। पक्का कर लें आज, मुझे देना है। और जितना देंगे, दाता बनेंगे, उतना खजाना बढ़ता जाएगा। मानो किसको आपने स्वमान दिया तो दूसरे को देना अर्थात अपना स्वमान बढ़ाना। देना नहीं होता है, हुँ? लेकिन देना अर्थात लेना। दे नहीं रहे, ले रहे हैं। लो नहीं दो तो लेना हो ही जाएगा। बस लक्ष्य हो देने का, अपने आप मिल जाएगा। तो समझा समय की पुकार क्या है? दाता बनो। एक अक्षर याद रखना, कोई भी बात हो जाए, कोई भी बात हो जाए, दाता शब्द सदा याद रखना। इच्छा मात्रम अविद्या। इस पुरानी दुनिया से, दुनियावी संबंधों से अब इच्छाएं नहीं रखनी है। इच्छा मात्रम अविद्या, न सूक्ष्म लेने की इच्छा, न स्थूल लेने की इच्छा। दाता का अर्थ ही है क्या? इच्छा मात्रम अविद्या संपन्न। कोई अप्राप्ति अनुभव नहीं होगी जिसको लेने की इच्छा हो। हम्म? अब कहते हैं सर्व प्राप्ति संपन्न। तो लक्ष्य क्या है? संपन्न बनने का है ना, या जितना मिले उतना अच्छा? हाँ, संपन्न बनना ही संपूर्ण बनना है।
आज विदेशियों को खास चांस मिला है। अच्छा है, पहला चांस विदेशियों ने लिया है। लाडले हो गए ना। सभी को मना किया है और विदेशियों को निमंत्रण दिया है। बाप दादा को भी याद तो सभी बच्चे हैं, फिर भी डबल विदेशियों को देख, उन्हों की हिम्मत देख बहुत खुशी होती है। अभी वर्तमान समय हम्म, इतनी हलचल में नहीं आते हैं, अभी फर्क आ गया है। शुरू शुरू के क्वेश्चन जो होते थे ना, इंडियन कल्चर है, फॉरेन कल्चर है, अभी समझ में आ गया। अभी कौन सा कल्चर है? ब्राह्मण कल्चर में आ गए। ना इंडियन कल्चर ना फॉरेन कल्चर, ब्राह्मण कल्चर में आ गए। इंडियन कल्चर थोड़ा खिटखिट करता है, लेकिन ब्राह्मण कल्चर सहज है ना। ब्राह्मण कल्चर है ही स्वमान में रहो और स्वराज्य अधिकारी बनो। स्वमान में रहो और स्वराज्य अधिकारी बनो। याद रखेंगे इस कल्चर को। यही ब्राह्मण कल्चर है। यह तो पसंद है ना। अभी क्वेश्चन तो नहीं है ना, इंडियन कल्चर कैसे आए, मुश्किल है। सहज हो गया ना। देखना, फिर वहां जाकर कहो थोड़ा यह मुश्किल है। वहां जाकर ऐसे नहीं लिखना। सहज कह तो दिया, लेकिन यह थोड़ा मुश्किल है। सहज है या थोड़ा थोड़ा मुश्किल है, पूछ रहे हैं बाबा। अंदर होता है ना थोड़ी थोड़ी बातें, तो बाबा सब निकालते हैं। ज़रा भी मुश्किल नहीं है, बहुत सहज है। अभी सारे खेल पूरे हो गए हैं, इसलिए हंसी आती है। अभी पक्के हो गए हैं। बचपन के खेल अभी समाप्त हो गए हैं। अभी अनुभवी बन गए हैं। और बाप दादा देखते हैं कि जितने पुराने पक्के होते जाते हैं ना, तो जो नए नए आते हैं वह भी पक्के हो जाते हैं, है ना। जितने पुराने पक्के होते हैं तो जो नए आते हैं वो भी उनको देखकर कॉपी करते हैं, वो भी पक्के हो जाते हैं। अच्छा है, एक दो को अच्छा आगे बढ़ाते रहते हैं, मेहनत अच्छी करते हैं। अभी दादियों के पास किस्से तो नहीं ले जाते हैं ना, है ना। छोटी छोटी बातों में किस्से बन जाते हैं ना, तो वह कहते हैं अभी दादियों के पास किस्से तो नहीं ले जाते हैं ना, किस्से कहानियाँ दादियों के पास ले जाते हैं।
कम हो गए हैं, फर्क है ना। तो बाबा स्पेशली दादी जानकी जी से कहते हैं, तो आप अभी बीमार नहीं होना, किस्से कहानियों में बीमार होते वह तो खत्म हो गए। अच्छे हैं, सब में अच्छे ते अच्छा विशेष गुण है, दिल की सफाई अच्छी है। बाबा सदा विदेशियों के लिए कहते हैं कि वो दिल से साफ रहते हैं, जो भी अंदर होता है वो बोल देते हैं, स्पष्ट होते हैं, रखते नहीं हैं, अंदर नहीं रखते, बाहर निकाल लेंगे, जो बात होगी सच्ची बोल देंगे, ऐसा नहीं वैसा, है ना, ऐसा वैसा नहीं करते, जो बात है वह बोल देते। यह विशेषता अच्छी है। इसलिए बाप कहते हैं, इस पर क्या कहते हैं बाबा, सच्ची और साफ दिल पर बाप राजी होता है। हाँ तो हाँ, ना तो ना। ऐसे नहीं, हम्म, भारतवासी क्या कहते हैं, देखेंगे, मजबूरी से नहीं चलते, चलते हैं तो पूरा, ना तो ना। अच्छा, जिन बच्चों ने याद प्यार भेजी है, बाप दादा उन सभी बच्चों को जिन्होंने पत्र द्वारा या किसी भी द्वारा याद प्यार भेजा, बाप दादा को स्वीकार हुआ और बाप दादा रिटर्न में सभी बच्चों को दातापन का वरदान दे रहे हैं। अच्छा, एक सेकंड में ड्रिल करेंगे सभी। एक सेकंड में उड़ सकते हो, पंख पावरफुल है ना। बस बाबा कहा और उड़ा। बिल्कुल दिल से कहें बाबा और पहुंच जाएं मन बुद्धि से बाबा के पास उड़ जाएं। चारों ओर के सर्व श्रेष्ठ बाप समान दातापन की भावना रखने वाले श्रेष्ठ आत्माओं को निरंतर याद और सेवा में तत्पर रहने वाले परमात्मा सेवा के साथी बच्चों को सदा लक्ष्य और लक्षण को समान बनाने वाले सदा बाप के स्नेही और समान समीप बनने वाले बाप दादा के नैनों के तारे सदा विश्व कल्याण की भावना में रहने वाले रहमदिल मास्टर क्षमा के सागर बच्चों को दूर बैठने वाले मधुबन में नीचे बैठने वाले और बाप दादा के सामने बैठे हुए सर्व बच्चों को याद प्यार और नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। वरदान है दिल में एक दिलाराम को समा कर एक से सर्व संबंधों की अनुभूति करने वाले संतुष्ट आत्मा भव। संतुष्ट आत्मा कैसे बनेंगे? जब एक से सब संबंधों की अनुभूति करेंगे, दिलाराम को दिल में समा लेंगे। नॉलेज को समाने का स्थान दिमाग है, लेकिन माशूक को समाने का स्थान दिल है। कोई कोई आशिक दिमाग ज्यादा चलाते हैं, लेकिन बाप दादा सच्चे दिल वालों पर राजी है। इसलिए दिल का अनुभव दिल जाने, दिलाराम जाने। जो दिल से सेवा करते वह याद करते हैं, उन्हें मेहनत कम और संतुष्टता ज्यादा मिलती है। दिल वाले सदा संतुष्टता के गीत गाते हैं, उन्हें समय प्रमाण एक से सर्व संबंधों की अनुभूति होती है। तो दिल से याद करना है, दिलाराम का बनना है, है ना। स्लोगन है, अमृत वेले प्लेन बुद्धि होकर बैठो। हम्म, कुछ भी बीते हुए दिन का इधर उधर का नहीं, प्लेन बुद्धि होकर बैठो तो सेवा की नई विधियां टच होंगी, ठीक है ना। तो आज विशेष याद रखेंगे, मैं कौन हूँ? दाता हूँ। किसी से सूक्ष्म रूप में भी लेने की इच्छा नहीं, मुझे देना है। मनसा द्वारा शुभ भावना देनी है, वाचा द्वारा ज्ञान दान देना है, कर्मणा द्वारा गुण दान देना है, बस देते रहना है। कोई दे ना दे, याद रहे मैं कौन हूँ, दाता का बच्चा दाता हूँ। तो सारा दिन अपने इन संस्कारों को इमर्ज करके, दातापन बन के संस्कारों को इमर्ज करके दाता बन के देते चलो। अच्छा, ओम शांति।
खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में,
हमारी राहों में।
खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में,
हमारी राहों में।
आन बसे प्यारे प्रभु जब से इन निगाहों में,
हमारी राहों में।
आन बसे प्यारे प्रभु जब से इन निगाहों में,
हमारी राहों में।
खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में,
हमारी राहों में।
बहुत पुराना नाता अपना, फिर भी लगता नया नया। बहुत पुराना नाता अपना, फिर भी लगता नया नया। ऐ रूहानी जादूगर तो हमें बता दे किया है क्या। ऐ रूहानी जादूगर तू हमें बता दे किया है क्या। हुई मेरी खुशहाल जिंदगी प्रभु पनाहों में,
हमारी राहों में।
ओ हुई मेरी खुशहाल जिंदगी प्रभु पनाहों में।
हमारी राहों में।
खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में,
हमारी राहों में।
रूप अनुप यही नैनों में, अपने निस दिन घूम रहा। रूप अनुप यही नैनों में, अपने निस दिन घूम रहा। अनहद के नाद सुने तेरे, अंतर आनंद समा रहा। अनहद के नाद सुने तेरे, अंतर आनंद समा रहा। सबको बुलाए तुझसे मिलाए शीतल छाँव में।
हमारी राहों में।
ओ सबको बुलाए तुझसे मिलाए शीतल छाँव में।
हमारी राहों में।
खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में।
हमारी राहों में।
गहने गुणों के हम पहने, हीरा हमें बनाया है। गहने गुणों के हम पहने, हीरा हमें बनाया है। पवित्रता के मोती भर के मस्तक को चमकाया है। पवित्रता के मोती भर के मस्तक को चमकाया है। किरण किरण उतर उतर बिखर गई सभी दिशाओं में।
हमारी राहों में।
ओ किरण किरण उतर उतर बिखर गई सभी दिशाओं में।
हमारी राहों में।
खिले खुशी के हजार उपवन हमारी राहों में।
हमारी राहों में, इन निगाहों में, प्रभु का नामों में, सभी दिशाओं में, हमारी राहों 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 में।